आगामी विधान सबाद चुनाओं को लेकर जारी ब्रामः पॉलिटिस्ट के दोरान सपा और बस्पा एक दूसरे पर सवाल या निशान खड़ा कर रहे हैं नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना नीज चैनल इंडिया समचार बलिया जिले में जहां आगामी विधान सबाद चुनाओं को लेकर जारी ब्रामः पॉलिटिस्ट के दोरान सपा और बस्पा एक दूसरे पर सवाल या निशान खड़ा कर रहे हैं दोनों पार्टिया ब्रामः समाज को अपने पाले में होने का दम भर रहे हैं जबकि सपा और बस्पा एक दूसरे पर ब्रामः वर्ग को अपमानित करने का भी अरोप लगा रही हैं वर तलब है कि समाजबादी पार्टि ने जनोश्य मिश्राग की जेनती पर उनके गाम बलिया से ही प्रबुद्ध वर्ग संबेलन की शुरुआत कर रूप ब्रामः को रुजाने की कवाय शुरू की जबकि बस्पा की राष्टिय महासच्यू सतीश मिश्रन ने बलिया में पहुँच कर प्रबुद्ध वर्ग संबोष्ठी को संबोधित करती थे ब्रामः समाज को अपने पाले में लाने की कोशिश की लेकिन दोनों पार्टियों की इस्तियाश्री कवायत के दोरान अब दोनों पार्टियों के नेता अपने पनी पार्टियों को ब्रामः का सबसे बड़ा हिमायती होने का दावा करने में जुटी हुई हैं साधी साथ दोनों पार्टियों के नेता एक दूसरे की कार्ग्रमों में कमिया निकालने में अनन्द मोहन मिश्रा, बिरुद चीप बल्या की खास रिपोर्ट कि वहाँ पे कौन लोग उपस्ती थे बहुजन समाज प्राइटी के जो हमारे बेस वरकर हैं अगर उनकी मीटिंग बुला दी जाए तो फिर उतने छोटे ग्राउंड में नहीं हो सकता है वहाँ पे केवल प्रभुद दुबर के लोगों को ही बुलाए गया था और प्रभुद दुबर के लोग भी वहाँ पहुचे थे अलग यह जरूर था कि बहुत लोग अभी कहीं ने कहीं किसी कारण प्रसी दर्वदर फसे रहा गए क्योंकि यह प्रभुद दुबर की पूरी तरह से बहुचन समाज पाटी के साथ आ चुका है तो यह उनको बताना पड़ेगा उसमें मैंने पहले भी कहा कि वह मोबाइल में फोटो है अकबारों में फोटो है वहां से वीडियो ग्राफ हुए है तो जरह उसको देख लग जूम करके देखने लोग अगर जूम करने पर भी ना दिखाईते तो लोग बताएं उनके आई का चसमा हम कहीं से बनवा देंगे चसमा लगा के देख लें और पिछली बार 2007 में जिस तरह से बहुजन समाजिक पार्टे के साथ प्रभुद वर्ग आया था उसी तरह से फिर इस बार प्रभुद वर्ग ने मन बना दिया है और उसी की देन है आप अभी उसी की देन है कि उत्तर प्रदेस में भाजपा जो है भाजपा उस चीज को समझ रही है अब वो सबसे जादे बॉक्राइट में भाजपा हो गई है सपा तो चुकी अब कहीं रही नहीं तो भाजपा चुकी अब देखिये लगातार अपने ब्रामर नेताओं को आगे कर रही है उनको किसी को मं प्रभु दुबर्ग शम्मेलन किसी बिसे जात का नहीं होता है लेकिन जो संदेश देने के लिए बश्पा कमा सचीव आदमी शतीम मिस्राजी आये हुए थे वो बलियां के लोगों को शंदेश नहीं दिये ये कहने में कोई अत्यश्योक्ति नहीं होगी कि बलियां के प्रभुष जनों का उन्होंने अपमान करने का काम किया है कि उन्हें का मंच ही बता रहा था किया प्रभुष वर्ग शंमेलन नहीं है अन्य प्रभुष प्रभुष वर्ग के लोग वहां देखे गए जिस तरह से प्रभुष वर्ग गुस्टी का नाम दिया गया था वहां पर ब्राह्मणों की बात की जा रहे थी तो ब्राह्मण किसके साथ है इस बार चुनाओं नहीं सतीस मिस्ट्रा जी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो समाजबादी पाटी की भलाई के लिए कर रहे है प्रभुष वर्ग सम्मेलन बुलाया जाए और प्रभुष वर्ग नो हो आप प्रभुष वर्ग की बात की जाए इससे बड़ा और कोई दूसरी उत्ष्योक्ति नहीं हो सकती है बलियां हमेशा से जो है हर छेत्र में आगे रहा है जो राजज्ञीत का छेत्र हो चाहा जादी से पहले भारत का इतिहाज देख ले आजादी के बाद का देख ले अगर बलियां साहित्कार पैदा हुए जो हमार यान मान सम्मान है पंडित हजारी पर साथ दियोदी जी उनका भी जन्मस्थान बलियाई है आजादी से पहले अठारोसो संताउन में जब अंग्रेजों का शुरास्त नहीं हस्त होता था उस समय भी किसी ने उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाई वह भी बलियाँ के धर्ति के रहने वाले मंगल पांडेजी थी जब देश गुलाम था तो कुछ दिन पहले जो आजादी की बात आई जिसमें तीन जन्पद स्वतहंत्र हुए जो अलग-अलग प्रदेशों से थे माराश का सतारा था अचिम मंगाल का मेदनिपूर था उत्रपेस का बलियाँ था उसमें भी कोई अगवाई किया और उसमें के करक्य को अटहका के कुछी पर बैठने का आपया तो भी बलियां के ही चितुपांडे थे तो सह्छत में देख लिए सिक्षा के च्चित में देख लिभी ए आजादी से पहले के इतिहार देख लीजिए आजादी के बाद के इतिहार देख लीजिए सम्में बलियां आगे रहा है संपूर्ण उत्र प्रदेश की जनता और खास्त प्रोध वर्ग यह मन बना चुका है कि इस आताइस सरकार को खाड फ्यकना है आने वाले दिनों में जिसे उत्र प्रदेश का विकास हो सके नौजवानों को